श्री अतुल बगई ने दैनिक भास्कर से बातचीत में आगे बताया कि इस कार्यक्रम की स्थापना 1972 में मानव पर्यावरण पर स्टॉकहोम में आयोजित संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के उप-परिणाम के रूप में हुई थी। इस संगठन का उद्देश्य मानव पर्यावरण को प्रभावित करने वाले सभी मामलों में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ाना तथा पर्यावरण संबंधी जानकारी का संग्रहण, मूल्यांकन एवं पारस्परिक आदान प्रदान करना है। इसका मुख्यालय कीनिया के नैरोबी में है। यूनाइटेड नेशन पर्यावरण संबंधी समस्याओं के तकनीकी एवं सामान्य निदान हेतु एक उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है। इसके कार्यक्रमों के तहत 1975 में स्थापित भूमंडलीय पर्यावरणीय निगरानी प्रणाली, जिसे हम जीईएमएस कहते हैं, ये भी शामिल है, जिसके द्वारा केंद्रों के एक तंत्र से प्राप्त आंकड़ों के आधार पर विश्व के जलवायु परिवर्तनों, विश्व की पारिस्थितिक स्थिति, जल प्रदूषण तथा उष्णकटिबंधीय वनों से जुड़ी सूचनाएं उपलब्ध कराई जाती हैं। 1985 में स्थापित भूमंडलीय संसाधन सूचना डेटाबेस, जिसे हम GRID कहते हैं, द्वारा उपलब्ध आंकड़ों को उपयोगी सूचनाओं में बदला जाता है। इन्फोटेरा पर्यावरणीय सूचनाओं एवं विशेषज्ञता हेतु एक कंप्यूटरीकृत संदर्भात्मक सेवा है। संभावी विषैले रसायनों को अंतर्राष्ट्रीय पंजिका, जिसे हम IRPTC कहते हैं, राष्ट्रीय संवाददाताओं के एक नेटवर्क के माध्यम से 100 देशों में कार्य करती है तथा पर्यावरण व स्वास्थ्य के लिए खतरनाक सिद्ध होने वाले रसायनों पर सूचना उपलब्ध कराती है। अतुल बगई से हुई चर्चा में यह तथ्य भी उभर कर सामने आया कि इन कार्यक्रमों को लागू करने के अलावा यह संस्था पर्यावरण के क्षेत्र में पराश्रमी सहयोग देने का काम भी करती है। सरकारी निजी समूहों, अंतर सरकारी तथा गैर सरकारी संगठनों से अतिरिक्त संसाधन जुटाए जाते हैं। यूएनईपी द्वारा अत्यावश्यक पर्यावरणीय सहायता के लिए संयुक्त राष्ट्र केंद्र जेनेवा तथा अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरणीय तकनीक केंद्र ओसाका की स्थापना की गई है। यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम अन्य संयुक्त राष्ट्र निकायों के साथ सहयोग करते हुए सैकड़ों परियोजनाओं पर कार्य कर चुका है। पर्यावरण सुरक्षा हेतु अंतर्राष्ट्रीय नियमों को लागू करने तथा इसके अनुरूप विकास कार्यों को गति देने में भी इसकी भूमिका प्रेरणादायी रही है। 1985 में ओजोन परत की सुरक्षा हेतु एक संधि को वियना सम्मेलन में स्वीकार किया गया। इस संधि के परिवर्ती संशोधनों के अनुसार भागीदार राष्ट्रों ने क्लोरोफ्लोरोकार्बन के उत्पादन में चरणबद्ध कटौती करने का समझौता अंगीकार किया। उन्नीस सौ नवासी में खतरनाक कचरे के पारदेशीय संचलन तथा निपटान के नियंत्रण हेतु की गई बेसल संधि उन्नीस से लागू हुई। यह संधि विकसित देशों द्वारा विकासशील देशों में किए जाने वाले कचरे के जमाव को रोकने का प्रयास करती है। यूएनईपी द्वारा उन्नीस में रियो डी जेनेरो सम्मेलन, पृथ्वी सम्मेलन के आयोजन में व्यापक मदद उपलब्ध कराई गई। इस सम्मेलन में संवहनीय भूमंडलीय विकास के लिए एक व्यापक कार्य योजना एजेंडा 21 को स्वीकार किया गया। पृथ्वी सम्मेलन के आग्रह पर महासभा ने एक संवहनीय विकास आयोग की स्थापना की, जो पर्यावरण से जुड़ी समस्याओं से जूझने वाली गतिविधियों पर निगरानी रखता है। इस लक्ष्य की पूर्ति के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण वित्तीय कार्यतंत्र भूमंडलीय पर्यावरण सुविधा है, जो यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम और यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम एवं विश्व बैंक के संयुक्त प्रबंधन में कार्य करता है।